नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में लगातार सियासी उठापटक जारी है। इस बीच शिवसेना की अगर बात कर लें, पार्टी के सिंबल को लेकर बात कर लें, तो ये मामला अब चुनाव आयोग तक जाकर पहुंच गया। जी हाँ, मामला चुनाव आयोग तक जाकर जैसे पहुंचा, बीजेपी में हड़कंप मच गया। दरअसल उद्धव ठाकरे ने चुनाव आयोग से ये अपील की है कि जब तक पूरा जो हिसाब किताब है या जिस तरह से अगर बात करें पूरी जो स्थिति है, मेजोरिटी है, वो सब कुछ जब तक ना सामने आ जाए तब तक चुनाव आयोग इस पर कोई डिसीजन ना ले। उन्होंने चुनाव आयोग से अनुरोध किया। उन्होंने कहा कि हमारे साथ पार्टी के ज़्यादातर लोग मौजूद हैं, हमारे साथ पार्टी की संख्या बल के लोग ज़्यादा मौजूद हैं, तो ऐसे में चुनाव चिन्ह हमें मिलना चाहिए, शिवसेना हमारी पार्टी है। और उन्होंने ये भी कहा कि शिवसेना को बनाने में बाला साहब ठाकरे का बहुत बड़ा योगदान था और बाला साहब ठाकरे ने उनको ये पार्टी सौंपी। तो ऐसे में माना जा रहा है कि eknath shinde जो दावा कर रहे हैं शिवसेना को लेकर, वो दावा सीधे-सीधे तौर पर गलत है। उनका ये मानना है कि जिस तरह का दावा शिंदे गुट ने किया है, शिंदे ने किया है, ये केवल वो अपना बदला निकालने के लिए ऐसा कर रहे हैं। दरअसल अगर बात करें सुप्रीम कोर्ट भी ये मामला पहुंचा। हालांकि eknath shinde को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा। eknath shinde ये समझ रहे थे कि कोर्ट से जो फैसला आएगा उनके पक्ष में आएगा, लेकिन कोर्ट से जो फैसला आया वो ये था कि अभी इस मामले पर जल्द सुनवाई नहीं होगी, पहले एक पैनल बैठेगा, पैनल का गठन होगा, कई मुद्दों को रखा जाएगा, कई मुद्दों पर चर्चा होगी, उसके बाद ही अगला डिसीजन लिया जाएगा। दरअसल सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि महाराष्ट्र में जो सियासी स्थिति बनी हुई है, महाराष्ट्र में जिस तरह के हालात हैं, उद्धव ठाकरे के हाथ से कुर्सी चली गई, सरकार तो चली ही गई थी, लेकिन अब कहीं ना कहीं पार्टी की कमान को लेकर जो सियासी लड़ाई देखने को मिल रही है, इस लड़ाई में उद्धव ठाकरे हार मानने के मूड में नहीं है। उद्धव ठाकरे ने कहा कि ये लड़ाई जहां तक जाएगी वहां तक जाएंगे, लेकिन हार नहीं मानेंगे। तो क्या ऐसे में अगर देखा जाए जो लड़ाई शुरुआत हुई है उसमें पहली जीत उद्धव ठाकरे की हुई है, क्योंकि कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि अभी जल्द सुनवाई नहीं होगी और सीधे तौर पर शिंदे गुट को बड़ा झटका लगना है, यानी झटका बीजेपी को भी लगा है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।